इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कैसे हमारा फाइल यहाँ पे दिखा रहा है टू लार्ज करके। तो ये जो एरर आता है हम लोग इसको कैसे सॉर्ट आउट करेंगे। मेरे डेस्कटॉप में एक फाइल पड़ा हुआ है जिसका प्रॉपर्टीज़ में हम जाते हैं तो चार जी बी से भी ऊपर है और यहाँ पे आप देख सकते हैं this pc के अंदर मेरा जो pen Drive लगा हुआ है वो अट्ठाईस जी बी का है, तब भी ये फाइल टू लार्ज दिखा रहा है। ये जो प्रॉब्लम है आज हम इस वीडियो के अंदर सॉर्ट आउट करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो फाइल है इसको हम अगर ऐसे ही सेंड डायरेक्ट pen Drive करते हैं तो ये टू लार्ज का प्रॉब्लम दिखाता है। तो इसको सॉर्ट आउट करने के लिए हमें पहले this pc में जाना है। Pen Drive के अंदर जो भी फाइल है इसको आप बैकअप ले लीजिए। मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ और डेस्कटॉप में पेस्ट कर लेता हूँ। ये मेरा फाइल है तो इसको हम लोग कैसे लेंगे, तो सबसे पहले this pc में क्लिक करना है और ये जो आपका यूएसबी ड्राइव होता है इसका ऊपर राइट क्लिक करके हमें प्रॉपर्टीज़ जाना है। प्रॉपर्टीज़ में आप यहाँ पे देख सकते हैं ये FAT32 है, यानी कि हम लोग इसको कन्वर्ट कर देंगे एन टी एफ एस में। इसको राइट क्लोज करेंगे और राइट क्लिक करते हुए हम इसको फॉर्मेट करेंगे। फॉर्मेट से पहले डाटा बैकअप बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे FAT32 default है, इसको सिलेक्ट करेंगे फाइल टाइप से और एन टी एफ एस में हम लोग सिलेक्ट कर देंगे, क्योंकि एन टी एफ एस में जब भी कन्वर्ट करेंगे ये क्या होगा, जितना भी बड़ा बड़ा फाइल या फोल्डर रहेगा वो सारा चीज़ यहाँ से कॉपी होगा। इसके बाद हम इसको फॉर्मेट मारेंगे तो यहाँ पे स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर देना है और इसको वार्निंग, वार्निंग दिया है तो उसको ओके करना है। जैसे ये FAT32 से आप यहाँ पे देख रहे हैं FAT32 दिखा रहा है, इसको हम लोग कन्वर्ट ऑटोमेटिकली एन टी एफ एस में हो जाएगा आफ्टर फॉर्मेटिंग। तो इसको हम लोग तब तक ये फॉर्मेट हो चुका है, आप यहाँ पे हम ओके करेंगे और इसको क्लोज करेंगे। अब इसका ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं file system में एन टी एफ एस में कन्वर्ट हो चुका है, इसको हम क्लोज करते हैं। जो मेरा बड़ा फाइल था, जो file destination too large दिखा रहा था, वही फाइल को हम इसको यहाँ पे फिर से हम सेंड टू, जो कि मेरा यूएसबी ड्राइव है उसके अंदर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइल मेरा कॉपी होना शुरू हो चुका है। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो के अंदर कुछ भी तरह का दिक्कत होता है आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट दीजिए, हम आप कमेंट के बेस पे आपको रिप्लाई करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you दोस्तों।